साहो ट्रेलर के रिलीज डेट का हुआ खुलासा अब शारुक खान की फिल्म जीरो खत्रे में प्रभास की फिल्म साहो इंदनों खूब सुर्खियों में है बता दे ये फिल्म इसी साल रिलीज होने वाली थी लेकिन अब ये फिल्म पोस्पोन होके अगले साल फेबरी के महीने में रिलीस की जाने वाली है इस फिल्म में प्रभास के ओपोजिट श्रद्धा कपूर नजर आने वाली है प्रभास फिल्म बाहु बली के बाद से ही फिल्म इंडस्ट्री के सूपर स्टार बन चुके हैं और अब बस ऐसा ही हो गया है कि उनके हाथ जो भी फिल्म लगेगी वो फिल्म पांच सो करोड तो पार कर ही जाएगी वहीं आपको बता दो फिल्म साहो का बेसबरी से इंतजार किया जा रहा था लेकिन अब फैंस को करना होगा थोड़ा और इंतजार वहीं अब फिल्म साहो के ट्रेलर के रिलीस डेट का खुलासा हो चुका है आपको बता दो ये फिल्म का ट्रेलर इसी साल डिसेंबर के महीने में क्रिस्मस के मौके पर रिलीज किया जा सकता है वहीं क्रिस्मस के मौके पर शारुक खान के फिल्म जीरो भी रिलीज हो रही है अब ये तो आप जानते ही हैं कि प्रभास की फिल्म बाहु बली को लेकर फैंस की कितनी जादा एक्साइटमेंट ही और अब साहो को लेकर भी ऐसी ही एक्साइटमेंट है आपको बता दो दोनों ही काफी बड़ी बजट के फिल्में हैं जहां प्रभास की फिल्म साहो साड़े 300 करोड के बजट बनी फिल्म है तो वही फिल्म Zero का बजट भी लग बग 300 करोड ही है अब देखना ये होगा कि फिल्म साहो के ट्रेलρ के बाद क्या फिल्म Zero बॉक्स आफिस पर टिक पाती है या फिल्म साहो की हो जाती हैं जादा डिमान तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि इस बार डिसेंबर पर कौन छाया रहेगा शारुक खान के फिल्म जीरो या फिर साहो का ट्रेलर इस बारे में हमें जरूर कॉमेंट करके बताएं अपनी राय और बॉलिवूड की हर छोटी बड़ी अपडेट्स के लिए जुड़े रहें बॉलिवूड टेशन के साथ वाट दो यू थिंक अबाट इस वीडियो प्लीस कॉमेंट, लाइक और शेर लाइस्ट बॉलिवूड अपडेट ढूना सब्सक्राइब सांस्कृती जब बॉलिवूड अप्डेट्ट इस वीडिवी जब वीड ऐस्ट जबॉड़ी अपडेट्स